आय, जाति, निवास, इन तीनों ही दस्तावेज को बनवाने के लिए पहले आप लोगों को जनसेवा केंद्र पर जाना पड़ता था, लेकिन अब आप लोग घर बैठे ही ऑनलाइन मात्र पंद्रह रुपए में आय, जाति, निवास बना सकते हैं। तो अगर आप लोग आज अप्लाई करते हैं तो पांच दिनों के अंदर ही आप लोगों के जो सर्टिफिकेट है वह बनकर तैयार हो जाते हैं और ऑनलाइन ही आप लोग डाउनलोड करके कहीं पर भी यूज कर सकते हैं। और अगर आप लोग खुद से आय, जाति, निवास प्रमाण पत्र बनवाते हैं तो इनमें आप लोगों को मोहर या फिर सिग्नेचर करवाने की कोई भी जरूरत नहीं पड़ती है। सर्टिफिकेट पर साफ साफ लिखा हुआ होता है कि ये डिजिटल तरीके से बने हुए हैं और इन पर कोई भी साइन और मोहर अलग से लगवाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इन पर डिजिटली हस्ताक्षर किए हुए रहते हैं। तो चलिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता देता हूं कि कैसे आप लोग खुद से ही ऑनलाइन आय जाति निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि घर बैठे ही आय जाति निवास प्रमाण पत्र बनवाने के लिए हमारे पास में कौन-कौन से दस्तावेज होने चाहिए। तो यहाँ पर आपके पास में आधार कार्ड होना चाहिए, जो कि आपको पोर्टल पर अपलोड करना पड़ेगा। इसी के साथ में आपके पास में एक पासपोर्ट साइज का फ़ोटो होना चाहिए और आपके पास में स्वप्रमाणित घोषणा पत्र होना चाहिए, जो कि मैं आपको अभी दिखाऊंगा कि ये फॉर्म कैसा होता है, कैसे डाउनलोड करना है और इसे आपको कैसे फिल करना है। अगर आपके पास में राशन कार्ड है तो राशन कार्ड नंबर दे सकते हैं, राशन कार्ड नहीं है तो आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं। अब जो भी सैलरीड पर्सन है और अपना income certificate बनाना चाहते हैं तो उनको यहाँ पर सैलरी स्लिप भी देनी पड़ेगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो इतने दस्तावेज होने चाहिए। बात कर लेते हैं स्वप्रमाणित घोषणा पत्र की, ये आप लोगों को कहाँ से डाउनलोड करना है और कैसा दिखता है। तो अभी आप लोग देख सकते हो डिस्प्ले पर आप लोगों को एक प्रमाण पत्र दिखाई दे रहा है, इसी को हम बोलते हैं स्वप्रमाणित घोषणा पत्र। ये जो घोषणा पत्र है इसका डायरेक्ट लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोगों को वहां से डाउनलोड करके इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लेना है। इसके बाद में जिसके भी नाम से आप सर्टिफिकेट अप्लाई कर रहे हैं उसका नाम यहाँ पर आपको फिल करना है। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम फिल करना है, उम्र यहाँ पर फिल करेंगे, इसके बाद में व्यवसाय फिल करेंगे, निवासी कहाँ के हैं तो यहाँ पर आपको अपना कंप्लीट एड्रेस फिल कर देना है। नीचे की साइड में आपको आ जाना है, यहाँ पर आप स्थान टाइप करेंगे, स्थान में आप लोग अपने विलेज का नाम डाल सकते हैं या फिर सिटी का नाम भी डाल सकते हैं। इसके बाद में जिस भी दिन आप लोग जाति प्रमाण पत्र या फिर आय प्रमाण पत्र, निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पर डालनी है। यहाँ पर जिसके भी नाम से आप लोग अप्लाई कर रहे हैं तो उस व्यक्ति के साइन करवा लेने हैं, अगर अंगूठा लगाता है तो अंगूठा आपको लगा देना है और इसके बाद में यहाँ पर उसका नाम एंटर कर देना है। ये जो प्रमाण पत्र है ये आय, जाति, निवास तीनों का सेम ही रहने वाला है, इसी डॉक्यूमेंट को आप लोगों को तीनों में अपलोड करना होगा। तो यहाँ पर बात हो गई डॉक्यूमेंट के बारे में कि कौन-कौन से दस्तावेज हम आय, जाति, निवास प्रमाण पत्र के लिए दे सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि ऑनलाइन आप लोग किस तरह से घर बैठे ही अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है edistrict। इतना टाइप करने के बाद में सर्च करेंगे। आप लोग जिस भी स्टेट में रहते हैं तो आप लोगों को edistrict टाइप करना है। इसके बाद में अपनी स्टेट का नाम टाइप करना है। जैसे कि हम यूपी से हैं तो हमने टाइप किया edistrict यूपी। इसके बाद में सर्च करेंगे, पहले नंबर पर ही आपके सामने वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, यूपी edistrict पोर्टल। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है।
क्लिक करने के बाद में कुछ इस तरह से वेबसाइट आ जाएगी। ऑप्शन देखने को मिल जाता है लॉगिन, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको सेकेंड नंबर पर सिटीजन लॉगिन ई साथी, इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में सबसे पहले तो यहाँ पर आपको इसका यूजर नेम और पासवर्ड बनाना होता है, जो कि आप लोग बिल्कुल फ्री में बना सकते हैं। यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है नवीन उपयोगकर्ता पंजीकरण, आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको लॉगिन आईडी टाइप करना है। लॉगिन आईडी आप अपने नाम और कुछ नंबर्स को मिक्स करके एंटर करेंगे और उपलब्धता की जांच करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अगर ये लॉगिन आईडी अवेलेबल होगी तो आपको मिल जाएगी। इसके बाद में दोस्तों आपको कुछ नीचे की साइड में आना है, आवेदक का नाम यहाँ पर फिल करेंगे, यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ फिल करेंगे। इसके बाद में यहाँ से जेंडर सेलेक्ट करेंगे, आवासीय पता यहाँ पर फिल करेंगे, पिन कोड यहाँ पर डालेंगे, जिला यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी अगर है तो दे सकते हैं। कैप्चा कोड को सेम टू सेम फिल करेंगे और सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी फिल करके आप लोगों को इसका एक पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। यूजर आईडी और पासवर्ड क्रिएट करने के बाद में आप लोगों को दोबारा से इसी वाले पोर्टल पर आना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। अब आपका जो भी यूजर नेम है वो यहाँ पर फिल करेंगे, जो भी पासवर्ड बनाया उस पासवर्ड को यहाँ पर फिल करेंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करके सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग इस पोर्टल में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे। अब यहाँ पर अभी आप देख सकते हो आवेदन पत्र के नीचे आपको सभी सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि जाति प्रमाण पत्र अप्लाई कर सकते हैं, इसी के साथ में आय प्रमाण पत्र अप्लाई कर सकते हैं और निवास प्रमाण पत्र अप्लाई कर सकते हैं। इनके अलावा और भी बहुत से सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी। तो अगर आप लोगों को जाति प्रमाण पत्र अप्लाई करना है तो यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसी तरह से अगर आप लोगों को आय प्रमाण पत्र बनाना है तो इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। निवास प्रमाण पत्र के लिए आपको निवास प्रमाण पत्र वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप चाहें जाति प्रमाण पत्र बनाएं, निवास या फिर आय प्रमाण पत्र, आधार कार्ड से ई के वाई सी को कंप्लीट करना पड़ेगा। पहले यहाँ पर आधार ई के वाई सी का ऑप्शन नहीं था, लेकिन अब यहाँ पर ऐड कर दिया गया है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप जिसके भी नाम से प्रमाण पत्र अप्लाई कर रहे हो उसका आधार नंबर एंटर करेंगे। इस कैप्चा कोड को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करेंगे, इस वाले बॉक्स पर टिक करेंगे और इसके बाद में यहाँ पर सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने निवास प्रमाण पत्र अप्लाई करने का पूरा फॉर्म आ जाएगा। सेम इसी तरह से अगर आप लोग income certificate apply कर रहे हैं तो आपके सामने income certificate का पूरा फॉर्म आ जाएगा और अगर आप लोग जाति प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो जाति प्रमाण पत्र का पूरा फॉर्म आ जाएगा। यहाँ पर आपका जो नाम है हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही ऑटोमेटिक आधार कार्ड वाला नाम आ जाएगा। इसके बाद में यहाँ पर आपको अपने पिता, पति या फिर संरक्षक का नाम फिल करना है। माता का नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। इसके बाद में डेट ऑफ बर्थ भी आपकी आधार कार्ड वाली ही आ जाएगी। जन्म का स्थान आपको यहाँ पर फिल करना है, जिसमें कि आप अपने विलेज या फिर सिटी का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पर आप लोगों को अपने मकान नंबर को फिल करना है। अगर आपको मकान नंबर नहीं पता तो कोई भी आप मकान नंबर डाल सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर आपको अपने मोहल्ला या फिर पोस्ट का नाम फिल करना है। जनपद आपका पहले से ही सिलेक्ट रहेगा, जो भी आपने रजिस्ट्रेशन करते समय जनपद दिया था। इसके बाद में यहाँ से आप लोगों को अपनी तहसील को सिलेक्ट कर लेना है और यहाँ पर आपको अपने थाना को सिलेक्ट कर लेना है। ग्राम आप लोगों को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है। कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आप लोगों को अपने मोबाइल नंबर को फिल करना है और यहाँ पर आपको बताना है कि इस निवास पर आप लोग कितने वर्षों से रह रहे हैं। अगर जन्म से रह रहे हैं तो आपको जन्म से वाले ऑप्शन को सिलेक्ट रहने देना है और अगर आप लोग जन्म के बाद किसी भी डेट से रह रहे हैं तो आपको वर्ष भरे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप लोगों को टाइप कर देना है। जैसे कि हमने 10 टाइप किया तो हम 10 वर्षों से रह रहे हैं। यहाँ पर पूछा जा रहा है प्रमाण पत्र बनवाने की आवश्यकता, यानी कि आप लोगों को इस प्रमाण पत्र को बनवाने की आवश्यकता क्यों पड़ गई है, तो वो आप लोगों को यहाँ पर टाइप करना है। जैसे कि राशन कार्ड हेतु, पेंशन हेतु, आधार कार्ड हेतु या फिर किसी और आवश्यक कार्य हेतु, तो वो आपका जो भी रीजन है उसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में यहाँ पर पूछा जा रहा है क्या इससे पहले निवास प्रमाण पत्र जारी हुआ है या फिर नहीं, तो अगर हुआ तो हाँ करेंगे, लेकिन आपको वहाँ पर प्रमाण पत्र नंबर भी देना पड़ेगा, इसलिए नहीं वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है। आवेदन शुल्क का भुगतान कर दिया है या फिर नहीं, हमने अभी नहीं किया इसलिए नहीं वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद में आपका जो राशन कार्ड नंबर है या फिर आपकी परिवार आईडी है वह ऑटोमेटिक ही आपके आधार नंबर से ही फैच कर ली जाएगी और ये आपको फिल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर अब आपको कौन-कौन से दस्तावेज अपलोड करने हैं उनकी पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि हमने आपको बताया था फ़ोटो आपको अपलोड करना है, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र मैं आपको बता चुका हूँ कैसे फिल करके अपलोड करना है। इसी के साथ में यहाँ पर राशन कार्ड या फिर बिजली का बिल अगर आपके पास में है तो अपलोड कर सकते हैं, नहीं है तो आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है। वोटर आईडी कार्ड अगर है तो अपलोड कर दें। अगर आप लोग ये सारे कुछ दस्तावेज अपलोड कर देंगे तो चांसेस हैं आपका जो निवास प्रमाण पत्र है या फिर आप जो भी डॉक्यूमेंट बना रहे हैं वो जल्दी ही अप्रूव हो जाता है। इसी के साथ में अन्य वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को आधार कार्ड टाइप कर देना है। कुछ इस तरह से यहाँ पर टाइप करेंगे आधार कार्ड। इसके बाद में यहाँ पर अगर आप लोग इस सर्टिफिकेट पर आधार कार्ड वाला ही फ़ोटो लाना चाहते हैं तो इस वाले बॉक्स पर टिक लगा देंगे। अब आपके सर्टिफिकेट पर आधार कार्ड वाला ही फ़ोटो आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को आधार कार्ड को अपलोड करना है। फ़ोटो आपको अपलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आधार कार्ड वाला ही फ़ोटो आ जाएगा। और यहाँ पर चुने वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, स्वप्रमाणित घोषणा पत्र सिलेक्ट करेंगे, चूज़ फाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करके ये घोषणा पत्र आपका जहाँ कहीं पर भी रखा है उसे सिलेक्ट करके अपलोड करेंगे। ध्यान रखना है जो भी आप लोग फ़ोटो अपलोड करें तो उसका साइज 50 के बी रहना चाहिए और जो भी दस्तावेज अपलोड करेंगे तो उनका साइज मैक्सिमम 100 के बी रहना चाहिए। सभी दस्तावेज को अपलोड करने के बाद में आपको यहाँ पर दर्ज करें वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पूरा आवेदन पत्र आ जाएगा, जिसमें कि यहाँ पर आप लोगों ने जो कुछ भी डिटेल को फिल किया होगा सभी कुछ डिटेल आप लोग देख सकते हो, फोटो भी आपको देखने को मिल जाएगा।
कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपने जो भी दस्तावेज अपलोड किए हैं वो दस्तावेज भी आ जाएंगे और यहीं पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेवा शुल्क का भुगतान करें, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा जिसमें कि एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर अमाउंट आ जाएगा। प्रोसीड विद पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद आप रिडायरेक्ट हो जाएंगे पेमेंट पेज पर, जिसमें कि आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शंस पेमेंट करने के आ जाएंगे। नेट बैंकिंग के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं, डेबिट कार्ड, क्यूआर कोड और यूपीआई के माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। हम यहां पर क्यूआर कोड के माध्यम से पेमेंट करेंगे, इसलिए क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सिलेक्ट योर क्यूआर वाले ऑप्शन पर क्लिक करके भीम यूपीआई सिलेक्ट करेंगे और मेक पेमेंट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। आपके डिस्प्ले पर एक क्यूआर कोड आ जाएगा। इस क्यूआर कोड को आपको किसी भी पेमेंट एप्लीकेशन के माध्यम से स्कैन करना है, जैसे कि गूगल पे, फ़ोनपे, पेटीएम, और पंद्रह रुपये की ऑनलाइन ही फीस का पेमेंट कंप्लीट कर लेना है। और कई बार ऐसा होता है जब आप लोग फीस का पेमेंट करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाता है और वेबसाइट में एरर देखने को मिल जाता है। तो ऐसे सिचुएशन में आप लोगों को घबराना नहीं है, आप लोगों को दोबारा से इसी वाले पोर्टल पर आना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके सिटीजन लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। User ID, password, captcha code को डाल के सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोबारा से आप लोग इस पोर्टल में लॉगिन हो जाएंगे। इसके बाद में यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, आवेदन की सूची। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपने जितने भी आवेदन किए होंगे उनकी पूरी लिस्ट आपके सामने आ जाएगी, एप्लीकेशन नंबर आ जाएगा और सर्विस का नेम देखने को मिल जाएगा। बहुत से लोगों के साथ में ऐसा होता है कि वो लोग पेमेंट भी कर देते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पर लिखा रहता है applied but payment not done. तो ऐसे सिचुएशन में आपको करना क्या है, यहाँ पर जो एप्लीकेशन नंबर दिखाई दे रहा है इसे यहाँ से आपको कॉपी करना है और इसके बाद में यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है रसीद की प्रतिलिपि, आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को आवेदन पत्र संख्या जो आपने अभी कॉपी की थी उसे यहाँ पर पेस्ट करना है और सुरक्षित करने वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो आप लोगों की जो एक्नॉलेजमेंट स्लिप है वह यहाँ पर जनरेट होके आ जाएगी। और इसके बाद में आप लोग जब दोबारा से आवेदन की सूची वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद में यहाँ पर लिख के आ जाएगा applied and forwarded to concern officer. अगर ये लिख के आ गया तो समझ लीजिए आपका जो फॉर्म है वह सक्सेसफुली अप्लाई हो चुका है। अब आपको यहाँ पर मात्र पाँच से सात दिनों का वेट करना है। पाँच से सात दिनों के अंदर ही आपका सर्टिफिकेट बनके तैयार हो जाता है। जब आपका सर्टिफिकेट बनके तैयार हो जाता है तो आपको डाउनलोड कहाँ से करना है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ। सर्टिफिकेट को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है निस्तारित आवेदन, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब आप कौन सा सर्टिफिकेट डाउनलोड करना चाहते हैं, caste certificate, income certificate या फिर domicile certificate. तो जैसा कि हमने निवास प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई किया तो डोमिसाइल वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जितने भी आपके सर्टिफिकेट बन जाएंगे इसके बाद में यहीं पर उनका एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा और रिसीव्ड डेट भी देखने को मिल जाएगी। आपको यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे अभी आप देख सकते हो हमारा जो प्रमाण पत्र है वह बन के कुछ इस तरह से रेडी हो जाता है। नीचे की साइड में आप लोग देखेंगे तो लिखा हुआ है यह प्रमाण पत्र इलेक्ट्रॉनिक डिलीवरी सिस्टम द्वारा तैयार किया गया है तथा डिजिटल सिग्नेचर से हस्ताक्षरित है एवं आवेदक द्वारा स्वयं की लॉगिन आईडी।
के माध्यम से डाउनलोड किया गया है और इस पर आप लोगों को किसी भी मोहर और सिग्नेचर की जरूरत नहीं पड़ेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो डिजिटली ये डॉक्यूमेंट साइंड किया हुआ है। अब आपको करना क्या है, प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। प्रिंट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में आप लोग डायरेक्ट ही यहाँ से इस वाले डॉक्यूमेंट को या तो प्रिंट कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आपको सेव एज पीडीएफ वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है और सेव वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में आपके मोबाइल फोन या फिर लैपटॉप में ये दस्तावेज सेव हो जाएगा और किसी भी शॉप पर जाकर के आप लोग इसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप लोग कहीं पर भी इसे अपलोड कर सकते हैं। सो इस तरह से आप लोग घर बैठे ही आय जाति निवास प्रमाण पत्र के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद में आप लोग ऑनलाइन ही इसे डाउनलोड करके कहीं पर भी यूज कर सकते हैं।